गाइस वीडियो पे हम लोग डिस्कस करेंगे नेपाल वर्सेस नमीबिया के बीच जो दोस्तों होने वाला है cricket world cup league two का मैच। तगड़ा मैच होगा। रिसेंटली एक हेड टू हेड हुआ था जहाँ पे दोस्तों नमीबिया सेकेंड इनिंग्स में चेस करते हुए नेपाल को हराया था। इस मैच में कौन सा टीम बेटर हो सकता है, बट ये जो वेन्यू है ना त्रिभुवन यूनिवर्सिटी क्रिकेट ग्राउंड, इसमें ना आपको दिखेगा बहुत ज़्यादा जो टीम बॉलिंग फर्स्ट कर रहा है ना वही जीत रहा है और वो कन्विंसिंग विन हो रहा है। Let's see इस मैच में क्या हो सकता है, डिटेल्स में समझेंगे, एनालिसिस करेंगे और हाँ टॉस रिलेटेड अपडेट दूंगा, जैसे कि Nepal ball first, Namibia ball first, क्या कंडीशन, क्या प्लेयर्स लेना चाहिए आपको। तो ध्यान से वीडियो देखना, पसंद आए तो लाइक करना, चैनल में न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए नोटिफिकेशन बेल को ऑन करो और ज्वाइन हो जाओ टेलीग्राम, क्योंकि after toss coverage update demo team share होगा आपके साथ टेलीग्राम पे। तो चलो स्टार्ट करते हैं दोस्तों इस मैच का analysis. Pitch stats, Tribhuvan university cricket ground 260 250 average score है। देखो जो टीम बैटिंग फर्स्ट कर रहा है ना वो पहला सिर्फ दोस्तों 10-12 ओवर खेलना है, उसके बाद ना बैटिंग से रन बनेगा ही बनेगा, बट वही 10-15 ओवर में 2-3 विकेट लॉस हो रहा है और उसके बाद आके स्पिनर प्रेशर डाल रहे हैं और विकेट निकाल रहे हैं। इवन ऑफ स्पिनर्स विकेट निकाल रहे हैं राइटी बैटर का, जो मेरे से दिखा नहीं जाता। जेरड इरास्मस फर्स्ट मैच में, सेकेंड इनिंग्स में आर्यन दत्त, कई साल राइटी बैटर को आउट किया था इन्होंने। ग्राउंड में 28 मैच 11 बैट फर्स्ट 17 बैट सेकेंड, इस टूर्नामेंट में 3 का 3 बैट सेकेंड ने विन किया। नेपाल पहला हारा फिर जीता, जब चेस कर रहा था दोस्तों जीता था, बट जो नीदरलैंड्स टीम थे ऑलमोस्ट ये टूर्नामेंट में ना तीनों टीम ने एक एक बार विन किया, नेपाल एक बार, नीदरलैंड एक बार, नमीबिया एक बार ने विन किया। बट आप अगर मेरे से पूछोगे मुझे ना स्लाइटली नेपाल ज़्यादा कन्विंसिंग और सेफ टीम लग रहा है, मतलब बेटर टीम दिख रहा है, क्योंकि ये स्पिन अच्छा खेलेगा, इनका होम ग्राउंड पे भी मैच है। आते एनालिसिस में देखो कुशल भुर्तेल ये लास्ट मैच में 4 विकेट निकाला था, 7 ओवर डाला था। अब इनका जो ओपोनेंट था नमीबिया, आ, हाँ इनका ओपोनेंट था नमीबिया नहीं दोस्तों, क्या ही बता रहा हूँ, नीदरलैंड। उनके पास ना राइटी बैटर का भरमार था, तो जो lefty right arm off spinner है रोहित पौडेल, उन्होंने ज़्यादा बॉल नहीं डाला, उन्होंने शायद निकोल लॉफ्टी ईटन को बॉलिंग डाला था और उसको एल बी डब्ल्यू किया था, जितना मुझे याद आ रहा है। बाकी ज़्यादातर ओवर्स कुशल भुर्तेल से डलवाया गया, खास करके लेफ्टी बैटर के आगे, राइटी बैटर के अगेंस्ट लेग स्पिन बॉलिंग डाला, विकेट निकाला। क्या इस मैच में ओपोनेंट से लेग राइटी बैटर कितना सारा है उसके ऊपर भी बहुत कुछ डिपेंड करता है। But as a player Kushal Bhurtel ले सकते हो, अटैकिंग क्रिकेट खेलते हैं दोस्तों। बैट फर्स्ट हुआ थोड़ा मुश्किल होगा इस ग्राउंड पे बैटिंग फर्स्ट करना, बट इसका अगर एवरेज देखोगे करियर में, मैं आपको डे वन से बता रहा हूँ, कनाडा वाला सीरीज भी जाके उठा के देखो, कनाडा वाला सीरीज में एक मैच में 62 ठोका था, वो भी बैटिंग फर्स्ट ही आया था। बैटिंग फर्स्ट टफ होता है बैटिंग करना, बट ये एंजॉय करता है बैट फर्स्ट बैटिंग करना, ठीक है। तो कुशल भुर्तेल इस मैच में 50-50 कॉल रहेंगे।
सेफ है पब्लिक वाइज, मैं ये आपको बता रहा हूँ, ज़्यादातर 85 परसेंट आपका ओपोनेंट स्मॉल लीग का मैं बात कर रहा हूँ लेके जाएगा। ग्रैंड लीग में हम लोग थोड़ा सा ओपोनेंट का बैटिंग ऑर्डर देखते हुए चेंजेस रोटेशन कर सकते हैं, ठीक है। आसिफ शेख अगर विकी में देखोगे तो चौवन रन लास्ट मैच में बनाया था, ये बंदा विकी भी करेगा, बट अनिल शाह ना अच्छा खेल रहा है सत्तावन। अगर बैटिंग फर्स्ट हुआ ना मैं आसिफ शेख को नहीं लूंगा, इसका रिसेंट फॉर्म अच्छा नहीं रहा है और बैट फर्स्ट थोड़ा बैटिंग करने में मुश्किल होगा कंपेयर टू बैट सेकंड। तो दोस्तों अनिल शाह आपके लिए बैट फर्स्ट थोड़ा सा सेफ है क्योंकि इनिशियली बैटिंग करना ज़्यादा मुश्किल है, ठीक है, पहला 10-12 ओवर। यस, अगर आ, आ, आसिफ आउट होता है तो अनिल का बैटिंग शुरू में ही आ जाएगा, बट स्टिल मुझे अनिल स्लाइटली सेफर लगता है और इसने रिसेंटली अच्छा खेला ओडीआई में 112, 50, 8, सत्तावन। ओडीआई मैच जो आ, किसके साथ हुआ था, कनाडा के साथ हुआ था, उसमें फ्लॉप हुआ था आसिफ शेख। रोहित पौडेल, इसको टीम में तो मैं रखूंगा, ये चेजिंग बहुत अच्छा करता है। देखो लास्ट मैच में ये नहीं चला था, दो मैच से नहीं चल रहा है ये बंदा, एक एक विकेट निकाला है, ओवर भी कंप्लीट नहीं करा है, but still I will back him दोस्तों। ये प्लेयर अच्छा है, क्वालिटी है मेरे पास पता है, बैट फर्स्ट ये बैटिंग से पॉइंट दे सकता है, बट इसका रिकॉर्ड चेजिंग में ज़्यादा अच्छा है। कुशल भुर्तेल का बैटिंग फर्स्ट ज़्यादा अच्छा है। देव खानल दोनों एक मैच नहीं खेला, एक मैच में बैटिंग नहीं मिला। अब यहाँ पे मेरा सजेशन रहेगा कि ये सेफ ऑप्शन है, टीम में रख लो, देव भैया को टीम में रख लो, सेफ ऑप्शन नहीं, क्या मैं बता रहा हूँ, ग्रैंड लीग ऑप्शन है, टीम में फिलहाल नहीं रखूंगा, कोई नहीं लेगा। बट एक चीज़, ये ना प्लेयर अच्छा है, बैटिंग फर्स्ट आपके लिए डिफरेंशियल हो जाएगा, क्योंकि दो तीन विकेट अगर अर्ली गिरा तो दोस्तों देव खानल ना मिड ऑर्डर में भीम शार्की के साथ एक जोड़ी कर सकता है, स्पेशली बैट फर्स्ट, क्योंकि ये दोनों अच्छा बैटर है। थोड़ा सा स्लो खेलता है, specially Bhim Sharki bat first grand league choice रहेगा, स्लो खेलता है बट ये कंसिस्टेंट है। अड़तीस का ओडीआई का एवरेज ऐसे वेल नहीं बना इसका भीम शार्की का। लास्ट मैच में बंदे को बैटिंग नहीं मिला, फर्स्ट मैच में चौवालीस बनाया था, पूरा टीम कोलैप्स हुआ था against Nepal, sorry Namibia. Kushal Malla bat first ज़्यादा बेटर ऑप्शन है, बॉल फर्स्ट भी ठीक है, ये आपको कुछ ओवर्स भी डालते हुए दिखेगा, ये सेफ ऑप्शन है, टीम में रखो। बट इसका ना रिसेंट परफॉर्मेंस, इवन जो सीरीज हुआ था कनाडा के अगेंस्ट, दो विकेट नौ रन, दो विकेट बीस रन, एक विकेट, परफॉर्मेंस थोड़ा सा डाउन रहा है कुशल मल्ला का। सोमपाल कामी एज अ प्लेयर रख लो, फर्स्ट मैच में इसने तीन विकेट निकाला था, सेकंड मैच में इसने एक विकेट निकाला, प्लेयर क्वालिटी वैसे अच्छा है, लोअर ऑर्डर बैटिंग से पॉइंट्स दे देंगे। अब दीपेंद्र सिंह आयरे का दोस्तों नाम मैंने नीचे लिख दिया। एक्चुअली दीपेंद्र सिंह आयरे ना सोमपाल कामी से ऊपर बैटिंग करेगा, क्वालिटी वाइज बहुत सॉलिड है, ये बैटिंग से अच्छा परफॉर्मर है। बट इसका रिसेंटली ना बॉलिंग से अगर देखोगे तीन विकेट सात एक चौंतीस एक जीरो विकेट। मैंने इंटरनेशनल करियर में ना रिसेंटली थोड़ा सा दीपेंद्र सिंह आयरे को ना बॉलिंग से डाउनफॉल देखा, बट प्लेयर अच्छा है, यूज़ कर सकते हो, स्पिन अच्छा खेलता है, स्पेशली बैट फर्स्ट ये आपको बड़ा इनिंग्स देखेगा। ये जो टीम प्लेयर है ना दीपेंद्र सिंह आयरे, सोमपाल कामी, कुशल मल्ला, गुलशन झा, ये ये बैटर्स नेपाल का बैटिंग ऑर्डर का जो टेल है ना उसको लंबा करता है। ये नेपाल टीम बैटिंग फर्स्ट करेगा, स्टिल मुझे लगता है कि इस मैच में अच्छा करना चाहिए।
गुलशन झा नहीं लूँगा क्योंकि ये पिच कंप्लीटली अभी स्पिनर्स फ्रेंडली है, लेना ही नहीं है दोस्तों। ऊपर से ड्राई सीजन है तो और भी ज़्यादा पिच ड्राई है यहाँ पे। शुरू में मॉइस्चर रहता है क्योंकि विंटर है तो दोस्तों वहाँ पे सपोर्ट मिलता है, बट लेटर ऑन जब धूप आ जाता है दोस्तों, क्योंकि देखोगे तो यहाँ पे बारिश बहुत दिन से नहीं हुआ है, क्योंकि मेरा यहाँ से अगर आप नेपाल देखोगे तो डिस्टेंस बहुत ज़्यादा नहीं है। आ, मेरा घर से शायद नेपाल का distance thirty thirty five kilometre है, काठमांडू भी बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। तो मैं आपको बता सकता हूँ कि यहाँ पे मॉर्निंग में ना बहुत ठंडा रहता है और बहुत ज़्यादा ड्यू वो मॉइस्चर क्रिएट होता है पिच में, बट वो मॉइस्चर जब धूप आते रहता है वो क्लियर हो जाता है। जब वो क्लियर हो जाएगा तब बैटर्स के लिए यहाँ पे एंजॉय करेंगे, बैटर्स अच्छा रन बनाएगा, बट वही बात है दस पंद्रह ओवर निकालना पड़ेगा। ललित राजवंशी दो, दस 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 ओवर और सात ओवर डाला बाय डिफॉल्ट पिक। एक टीम मैच में तो मेरा कैप्टन वाइस कैप्टन भी था, किस मैच में यानी कैप्टन वाइस कैप्टन भी था दोस्तों। तगड़ा ऑप्शन है ललित राजवंशी, मतलब छोड़ ही नहीं सकते हो, मस्ट भी प्लेयर है। और, और मैंने एक्सचेंज पे बाई भी किया था ललित को, रेट देख लेना एक्सचेंज का, कवरेज दे दूंगा आपको टेलीग्राम पे, अच्छा मिल सकता है इस मैच में, ठीक है। और जो टीम बॉलिंग फर्स्ट करेगा ना अच्छा है, वो मैच जीतने का ज़्यादा पॉसिबिलिटी रखता है। बस अगर बट अगर नेपाल ने बैट फर्स्ट किया तो दोस्तों नेपाल अच्छा फाइट करेगा मुझे लगता है। नमीबिया को जीतने के लिए बैटिंग फर्स्ट बॉलिंग फर्स्ट करना ही पड़ेगा। Opening bowling Sompal Kami, Kushal Malla, Lalit Rajbanshi. Death में सोमपाल कामी, ललित राजवंशी, दीपेंद्र सिंह आयरे नहीं, दीपेंद्र सिंह आयरे डेथ नहीं करेगा। सोमपाल कामी, ललित राजवंशी, और वो ना कैप्टन के ऊपर डिपेंड करता है, किसी से भी करा लेता है। सोम कुशल मल्ला कर लेता है, लेफ्टी बैटर रहा तो रोहित पौडेल आ जाएगा, कहीं कोई भी डाल देगा, ठीक है, वो कैप्टन के ऊपर डिपेंड है, मैं अभी से नहीं बता रहा हूँ। गुलशन झा भी आ सकता है, पेसर है, बट काम ही रहेगा डेथ में। पवन सराफ, आ, मुझे लगता है कि दीपेंद्र सिंह आयरे आ चुके हैं टी स्क्वाड में, अभी तो यही खेलेंगे, पवन सराफ नहीं खेलने वाला। करण केसी अगर खेलता है तो बॉल फर्स्ट डेथ में करेगा, डिफेंशियल होगा, बॉल फर्स्ट ही अच्छा कर सकता है क्योंकि पावर प्ले में इसको स्विंग मिलेगा। सेकेंड इनिंग्स में मैं नहीं लेने वाला करण भैया को। आरिफ शेख, सूर्या तमांग, सूर्या तमांग खेला तो कुशल मल्ला का रोल रिड्यूस होगा, दो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स आ जाएंगे, ठीक है। रिजन ढकल, ये वो बच्चा का टीम से खेला था, ए नेपाल ए से खेला। विवेक यादव वगैरह नेपाल ए का टीम में है, मतीश प्रतीश जीसीबी। अब आता हूँ नमीबिया की तरफ। उससे पहले लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना और जुड़ना है आपको टेलीग्राम। नमीबिया से विन पहला फिर हारा, नमीबिया लास्ट मैच नीदरलैंड ने बॉलिंग फर्स्ट किया और दोस्तों नमीबिया को हरा दिया इजीली। जेपी कोएजे, निकोलस दविन, एक चीज़ देखो यहाँ पे देखो, समझो बात, ध्यान से समझ लो बात। ये टीम में बहुत सारा क्या बैटर है, लेफ्टी बैटर है, JP Coetzee, Michael van Lingen, John Frylinck, Nicol Loftie Eaton, Zane Green. दोस्तों पांच लेफ्टी बैटर है टॉप छः सात में। देखो अब फिर से दिखा रहा हूँ, एक दो तीन, चार, पाँच लेफ्टी बैटर है। टॉप आठ प्लेयर में पाँच लेफ्टी। अब तीन राइटी बैटर कौन कौन है? जे स्मिथ है, जीरड इरास्मस है और एक है टॉप में निकोलस डविन। अब यहाँ पे मैं एक चीज़ मानता हूँ कि स्मिथ बहुत अच्छा स्पिन खेलता है। इस टीम में मैंने जो देखा ना अभी तक सबसे बेहतरीन स्पिन खेलते हुए देखा स्मिथ को। तो दोस्तों इसको तो भूल जाओ आप, ठीक है। बाकी बचा कौन अभी? जेरार्ड इरास्मस जो इस टीम का बेस्ट बैटर है और निकोलस डविन पावर प्ले में खेलेगा। तो Kushal Bhurtel with ball role reduce होगा, बट यहाँ पे मैं ऐड करूंगा बट लकीली लोअर ऑर्डर में तीन राइटी बैटर है, तो अगर कैप्टन ने उससे बॉलिंग डलवा दिया इन बॉलर्स प्लेयर्स को, रूबेन ट्रपलमैन, बर्नर्ड स्कॉच या फिर टी लुंगामैनी को, तो दोस्तों आप फंसोगे। तो कुशल भुर्तेल अगर बैटिंग फर्स्ट होता है, केबी का अगर बैटिंग फर्स्ट होता है, रिस्क लेके ड्रॉप कर सकते हो। मैं रिपीट कर रहा हूं, I repeat, KB Kushal Bhurtel batting first can drop. Risky call होगा बट लॉजिकल होगा, क्योंकि पावर प्ले में इसको रूबेन ट्रपलमैन को खेलना पड़ेगा। बैटिंग फर्स्ट मुश्किल हो रहा है बैटिंग करने का, बीच में एक दिन गैप था तो मॉइस्चर सबसे ज़्यादा दिखता है अभी वाला मैच में, ठीक है। आज जो मैच होगा I think moisture उसमें दिखेगा, क्योंकि एक गैप के बाद ये मैच हो रहा है, ठीक है, अंडर कवर रहेगा पिच। सब कंडीशन एनालिसिस करते हुए K B batting first drop rotate कर सकते हो, बैटिंग सेकंड केबी को ड्रॉप रोटेट मत करना, आसिफ शेख तो रोटेट कर ही सकते हो। अब आता हूँ बैटिंग से एनालिसिस। कोएट्जे को फिलहाल मैं नहीं लूंगा, सेकेंड इनिंग्स में भी नहीं लूंगा, ओडीआई में सैंतीस का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म तगड़ा नहीं है, बट आप ट्राई कर सकते हो अपनी टीम में। आ, निको डवीन पंद्रह तेरह डिसेंट ऑप्शन रहेंगे आपके लिए। फिलहाल मैं इग्नोर ही करूंगा, क्योंकि देखो अपने लगा देगा ललित राजवंशी को पावर प्ले में, इसके अगेंस्ट मुश्किल होगा इसको खेलना, और ललित को खेलना सबसे ज़्यादा टफ है। आ, Michael van Lingen off spinner, Rohit Paudel या फिर दीपेंद्र सिंह ऐरे डाल सकता है इस मैच में, ठीक ठाक ऑप्शन है। माइकल वैन लिंगन का हेड टू हेड रिकॉर्ड बहुत तगड़ा है, इस वेन्यू में तिरपन का एवरेज है इसका, fifty one fifty nine run है। यूज़ करना है तो करो ग्रैंड लीग में। जेरार्ड इरास्मस सात ओवर और आठ ओवर अच्छा ऑप्शन है, मस्ट पिक प्लेयर है, सीधा कैप्टन वाला पिक है जेरार्ड इरास्मस, सबसे तगड़ा फॉर्म में लगा बंदा। लास्ट मैच में ये बैट बॉलिंग बहुत लेट किया था, इसको अर्ली आना था, बट इस क्या ही क्या इसका दिमाग में चल रहा था कि ये एक नहीं डाला पावर प्ले में। मेरे हिसाब से तो डलवा देना चाहिए था, डाल देना चाहिए था दो तीन ओवर पावर प्ले में, विकेट मिल जाता है इसको। ये आते ही विकेट गिरना लगा ओपोनेंट टीम का, स्टिल ये टीम हारा नमीबिया नीदरलैंड के अगेंस्ट। जैन फ्रीलिंग का रोल ना बैटिंग से बहुत लेस होगा यार, समझ लो बात, क्योंकि देखो बॉलिंग से सबसे ज़्यादा लेस रहेगा। बॉलिंग यहाँ पे स्पिनर्स को सपोर्ट मिल रहा है तो दिखना आप लॉफ्टी रिटर्न बॉल करके चले जाते हैं। बैटिंग से अगर देखोगे तो जान फ्रेलिंग अच्छा ऑप्शन है, बट लेफ्टी बैटर भी है, तो शायद ये ललित राजवंशी को खेल लेगा, बट इसको बॉलिंग करने के लिए आ जाएगा रोहित पौडेल खुद, या फिर दीपेंद्र सिंह ऐरे एक साइड से लगे रहेंगे। तो दोस्तों मुश्किल होगा इसको।
वो ठीक है आ, वो फ्री फ्री फ्लो वाला प्लेयर नहीं रहेगा। जे स्मिथ सबसे अच्छा स्पिन खेला, थोड़ा स्लो खेला बट ये खेल देता है, दोनों मैच में अच्छा स्पिन खेला इसने। लॉफ्टी ईटन डिफेंशियल हो सकते हैं, लेफ्ट हैंडेड बैटिंग खुद करेंगे, प्लस आपको लेग ब्रेक बॉलिंग करते हुए दिखेगा, just like Kushal Bhurtel. Simple बात है, एक ही डिफरेंस है, कुशल कुशल भुर्तेल वाला टीम में, मतलब नेपाल की टीम में ज़्यादातर राइट ही प्लेयर है, बट अगर नमीबिया साइड देखोगे तो लेफ्टी प्लेयर है, तो भुर्तेल फर्स्ट मैच में इसलिए बॉलिंग भी नहीं डाला था, तो ये एक रीज़न होगा। लॉफ्टी ईटन के लॉफ्टी ईटन आपके लिए एक अच्छा डिफेंशियल होगा, इवन भुर्तेल से भी ज़्यादा। देखो भुर्तेल फर्स्ट मैच में आ, शायद ज़ीरो किया था इसी टीम के अगेंस्ट, क्योंकि इधर था बॉलिंग नहीं डाला था। क्यों नहीं डाला था? क्योंकि इधर ज़्यादातर लेफ्टी बैटर था, ठीक है। आ, अच्छा डिफेंशियल बनेगा Nicol Loftie Eaton. Zane Green if you want try कर सकते हो। विकी में इसका हेड टू हेड रिकॉर्ड तगड़ा है, इस वेन्यू में देखो तिरपन का एवरेज 159 रन, ये 159 रन क्या गलत है मैंने लिखा, बट हाँ इसका मैंने देखा था, ये अच्छा खेला था एक मैच में कुछ इन्होंने जितना भी मैचेस खेला ना इसका स्ट्राइक रेट भी हाई है, क्योंकि मैंने इसका नेपाल में दो तीन इनिंग्स मैंने खुद देखा, जब मैं एनालिसिस किया ना ये टीम कैसा खेलता है नेपाल में, मैंने देखा कि ये सबसे अच्छा खेलता है जैन ग्रीन। और ये मैंने लास्ट मैच में भी एक चीज़ नोटिस किया, ये स्वीप अच्छा करता था, अरियन दत्ता का आउट हुआ बट ये स्वीप अच्छा कर रहा था, कुछ भी बॉल आगे मिलेगा तो ये वो झाड़ू मार देगा। Ruben Trumpelmann as a player मैं बैक करूंगा अपनी टीम में, bat first ball first both condition, bowling first तो कैप्टन भी बना सकते हो ट्रॉपलमैन को, फर्स्ट मैच में मैंने बनाया था, दो विकेट निकाला। बर्नर स्कॉल तगड़ा ऑप्शन है, डिफेंशियल ले सकते हो दोस्तों, और डिफेंशियल क्या सेफ ही है मैं मानता हूँ, लेना पड़ेगा इस पिच के हिसाब से। बर्नर स्कॉल्स आपके लिए सेफ है, दो मैच में विकेट लेस बट बैक कर सकते हो। लूंगा मैं नहीं, नहीं लूंगा, पेसर नहीं लूंगा, ओपनिंग बॉलिंग ट्रॉपलमैन स्कोल्स लूंगा मैं नहीं, डेथ में स्कोल्स लूंगा मैं नहीं, ट्रॉपलमैन। ये बेरासिल फर्स्ट मैच में पावर प्ले में विकेट निकाला था, फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग डाल रहा था इसलिए दो wicket. Ben Shikongo, Shaun Fouche, Malan Kruger, Lohan Lawrence कुछ ऐसा है। Last head to head record में अगर देखोगे तो दो सौ चौहत्तर बनाया नमीबिया ने, छः विकेट लॉस करते हुए, 2023 का है, इस साल का नहीं है। जहाँ पे दोस्तों जैन ग्रीन देखो पचहत्तर रन, पिकिया फ्रांस 49, लॉरेंस इकतालीस, ट्रॉपलमैन ट्रॉपलमैन तीन विकेट, बर्नर स्कॉल्स का दो था, चेस कर रहा था नेपाल इक्यासी बनाया आसिफ शेख, मल्ला पैंसठ बनाया, नेपाल ने चेस कर लिया, लमीझाने ने तीन, करण केसी ने एक निकाला। उससे पहले कीर्तिपुर का रिकॉर्ड, जैन ग्रीन का नाम आपको फिर से देखेगा चौंतीस, और वैन उस मैच में 133 बनाया था, बट वो ग्राउंड भी मैटर करता है, वो पिच भी मैटर करता है दोस्तों, ये पिच अलग है बहुत ज़्यादा। चलते हैं हम लोग कहाँ पे, ड्रीम इलेवन टीम में। गाइस फिलहाल जो मेरा ड्रीम इलेवन का टीम रहेगा ना, उसमें मैंने फ़िलहाल तो विकी सेक्शन से देखो कोई भी सेफ नहीं है, but still I am going with Anil Kumar Shah क्योंकि वो वन डाउन खेलेगा। जैन ग्रीन थोड़ा नीचे खेल रहा है और आसिफ शेख अगर चेजिंग हुआ ना तो आसिफ शेख ले लूँगा, bat first one Anil Kumar Shah ले सकता हूँ। और आसिफ शेख को ना रूबन टपलमैन खेलना पड़ेगा, बहुत मुश्किल है उसको खेलना। भुर्तेल फिलहाल मैं बॉलिंग बैटिंग फर्स्ट होता है तो ड्रॉप रोटेट करूँगा, फिलहाल रख रहा हूँ। पोर्टल मेरा मस्ट बी प्लेयर है इस मैच में। और निकोल लॉफ्टी-ईटन आपके लिए डिफेंशियल रहेगा ये, क्योंकि ये बॉलिंग डाल सकता है स्पेशली बॉल फर्स्ट। फ्रेलिंग हमारे पास, मल्ला हमारे पास, एरास्मस हमारे पास, स्मिथ से बैटिंग कर रहा है नहीं लूँगा, दीपेंद्र सिंह आयरे को लूँगा क्योंकि बॉलिंग कर सकता है, ओपोनेंट के पास बहुत सारा लेफ्टी बैटर है। सोमपाल कामी आपके लिए तगड़ा ऑप्शन रहेगा। यहाँ से स्कोल्स सही है, ट्रपल मैन सही है, स्कोल्स को मैं रखना प्रेफर करूँगा, स्पिनर्स मुझे चाहिए, ठीक है। अब ये तो हो गया प्लेयर, बट मैं जैसे कि बताया ना आपको, ये कुशल भुर्तेल रोटेट होके निकोल लफ्टीटन ऐड हो सकता है। अच्छा डिफेंशियल है मेरे हिसाब से, लॉजिकल है, यूज़ करना चाहिए। रसमास मेरे डिफॉल्ट कैप्टन है। वाइस कैप्टन जो पीक है ना वो अभी बहुत ज़्यादा डाउटेड है मेरा, मतलब मैं किसको वीसी बनाऊँ, ठीक है। बॉलिंग फर्स्ट अगर हुआ तो इसको बना सकता हूँ, ट्रपल मैन को वीसी बना सकता हूँ अगर बॉल फर्स्ट हुआ, बॉल सेकंड नहीं, बॉल फर्स्ट। जनता भुर्तेल के साथ जा रहा है, मैं इसके साथ तो नहीं जाऊंगा। रोहित पौडेल यूज़ कर सकते हैं दोस्तों, बॉलिंग कर सकता है। देखो रोहित पौडेल का एक ही है कि दीपेंद्र सिंह आयरे आने के बाद ना इसका थोड़ा right to right off spinner हो गया, थोड़ा मुश्किल है। तो ना bowling first I think Trumpelmann he best है, क्योंकि Trumpelmann lower order batting भी कर लेता है ना। फिलहाल ये रहेगा कवरेज इस मैच के साथ, फाइनल कवरेज अपने डेमो टीम टेलीग्राम पे मिलेगा, बट जो कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शंस है थोड़ा सा देखते हुए रोहित पौडेल यूज़ करना। मल्ला को if you want use कर सकते हो, बट ओपोनेंट के पास ज़्यादातर लेफ्ट ही बेटर है, तो मल्ला यूज़ करना प्रॉपर नहीं होगा आपके लिए, ठीक है। बॉलिंग फर्स्ट ट्रपल मैन या फिर इधर से बॉलिंग फर्स्ट कम ही यूज़ कर सकते हो if you want. ये जो एक प्लेयर है ना ललित राजवंशी, इसको भी ट्राई कर सकते हो दोस्तों, ये अच्छा बॉल डाल रहा है और ये एक से दो विकेट निकाल ही लेगा, ठीक है। सिर्फ प्रॉब्लम है कि ओपोनेंट के पास राइटी लेफ्टी डोमिनेटेड टीम है, तो ये एक प्रॉब्लम है। फिलहाल ये रहेगा कवरेज इस मैच के साथ। अगले मैचेस के coverage update demo team share करूंगा टेलीग्राम पे। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, Trumpelmann bowling first, second innings में कैप्टन नहीं बनाना है, ठीक है। Thank you yes, मिलते हैं मैच टाइम पे टेलीग्राम।